Hello everyone, so today we'll be discussing question number 110 of LeetCode which is balanced binary tree. तो ये जो प्रॉब्लम है ना, ये मेरी ट्रीज प्लेलिस्ट का पार्ट है और ये किस कैटेगरी को बिलोंग करता है, ट्री वैलिडेशन एंड प्रॉपर्टीज। तो देख लेते हैं इसमें हमें करना क्या है। इसमें तुमको एक इनपुट ट्री गिवन होगा और उसमें तुमको बस ये बताना है कि क्या ये हाइट Balanced Binary Tree है कि नहीं। ये क्या होता है, इसमें क्या होता है ना कि जो तुम्हारा लेफ्ट सब ट्री है और राइट सब ट्री है उसका जो हाइट डिफरेंस है ना वो एक से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर वो एक से ज़्यादा हुआ तो वो हाइट Balanced Binary Tree नहीं कहलाएगा, है ना। जैसे कि देखो इसकी हाइट क्या है वन, इसकी हाइट क्या है टू, तो डिफरेंस क्या है वन, चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। यहाँ पे अगर मैंने एक और नोट डाल दी, मान के चलो बोल दिया मैंने इसको टेन, तो क्या ये हाइट बैलेंस्ड है? ऑब्वियसली, है ना। क्या ये हाइट बैलेंस्ड है? देखो इसका जो लेफ्ट सब ट्री है उसकी हाइट है थ्री और इसका जो राइट सब ट्री उसकी हाइट है वन, तो डिफरेंस क्या है टू, है ना, लेफ्ट सब ट्री और राइट सब ट्री की हाइट का। तो ये हाइट बैलेंस्ड नहीं है। तो ये क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है अगर तुमको ये आता है कि height of a binary tree कैसे निकालते हैं, और ये चीज़ हमने देख रखी है। तो ये चीज़ तुम्हारे पास होती है किस कोड में, जब तुम height of a binary tree निकालते हो, है ना। जब तुम height of a binary tree निकालते हो, तुम अपना क्या लेफ्ट सब ट्री से हाइट मांगते हो एक, है ना, और राइट सब ट्री से हाइट मांगते हो एक, और क्या करते हो, मैक्स ले लेते हो लेफ्ट का और राइट का, और उसमें प्लस वन ऐड करके भेज देते हो, मतलब खुद का कंट्रीब्यूशन। तुम लेफ्ट से मांगोगे हाइट, राइट से मांगोगे हाइट, और खुद की हाइट ऐड करके रिटर्न कर देते हो। तो तुम्हारे पास यहाँ पे लेफ्ट की हाइट होती है और राइट की भी हाइट होती है। तो क्या तुम यहीं पे कंपेयर नहीं कर सकते हो कि क्या वो एक से ज़्यादा है कि नहीं? अगर तुम यहीं पे कंपेयर कर लो तो तुम्हारा काम हो जाएगा, तुम्हें कुछ अलग से नहीं करना पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, जो height of a binary tree है ना, जब हम निकालते हैं height of a binary tree, उसी के कोड में चेंजेस करेंगे एक दो लाइन के, और ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। हमको कुछ अलग से लिखना नहीं पड़ेगा इसका, क्योंकि इसमें हमने पूछा ही ये हुआ है कि वो हाइट बैलेंस्ड है कि नहीं, हाइट निकालने की जगह, है ना। तो चलो इसको जल्दी से कोड करते हैं, वहाँ पे इजीली समझ में आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, कोड करते हैं। अब कोड करने के लिए सबसे पहले मैं लिख लेता हूँ एक आंसर वेरिएबल जो मुझे रिटर्न करना है। तो ये हो जाएगा इंट आंसर, शुरू में बोल देता हूँ मैं इसको ट्रू, और यहाँ पे मैं रिटर्न कर दूंगा आंसर। एक हेल्पर फंक्शन ले लेते हैं जिसमें हम हाइट निकालते हैं बाइनरी ट्री की, है ना, इसको हेल्पर बोल देता हूँ मैं, और इसमें क्या भेजूंगा, बस रूट, और इसका टाइप कर देता हूँ इंट, है ना, क्योंकि हम हाइट निकालते हैं इस फंक्शन में, इसलिए रिटर्न टाइप इंट होगा। तो ये हो जाएगा हेल्पर, और इसमें क्या है, ट्री नोड रूट, ठीक है। और बेस कंडीशन क्या हो जाएगी, इफ रूट इज नल, तो क्या रिटर्न कर दो, ज़ीरो। अब तुम क्या करोगे, लेफ्ट से हाइट मांगोगे और राइट से भी हाइट मांगोगे, तो int left helper root of left, और सेम चीज़ तुम करोगे राइट के साथ, है ना, ये भी हो गया राइट।
अब यहाँ पे तुम्हारे पास लेफ्ट की हाइट है और राइट की हाइट है, यहीं पे कंपैरिजन कर लो। If absolute difference of left minus right, है ना, एब्सोल्यूट डिफरेंस ही चाहिए मुझे, फर्क नहीं पड़ता है कि राइट बड़ा है या लेफ्ट बड़ा है, बस उनका डिफरेंस मैटर करता है, है ना। तो अगर ये एक से बड़ा हुआ तो आंसर को क्या कर दो तुम, फॉल्स। अगर नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, और रिटर्न कर दो left sorry max of left comma right plus one. यही करते हो ना तुम हाइट निकालने के लिए बाइनरी ट्री का। अभी तुम सिंपल सा कोड लिखे हो height of a binary tree का, उसमें तुमने बस ये लाइन ऐड करी है, है ना, और ये तुमने डिक्लेयर किया था वेरिएबल और कुछ नहीं किया है। तो इसको रन करके देखते हैं, ये देखो चल गया। इसको सबमिट करते हैं, बढ़िया, ठीक है। तो आई होप समझ में आया होगा, बहुत ही सिंपल प्रॉब्लम था। ये जो वैलिडेशन वाले प्रॉब्लम्स होते हैं ना, ट्री प्रॉपर्टीज चेक करने के लिए, वैलिडेशन करने के लिए, ये बहुत सिंपल होते हैं। तुमको लेफ्ट से कॉल मारना होता है, एक राइट से कॉल मारना होता है, और वो लेफ्ट के आंसर से और राइट के आंसर से कुछ डिसीजंस बनाने होते हैं, बस इतना ही करना होता है इस टाइप के प्रॉब्लम्स में। तुम अभी और देखोगे, दो तीन और करेंगे, ईजी से ही प्रॉब्लम्स है, तो तुमको और अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। तो चलो नेक्स्ट प्रॉब्लम में मिलते हैं।